दोस्तों, आपके सिस्टम में बहुत सरा ऐसे file folders होते हैं, जो बेकार पड़ा हुआ रहता हैं, और कुछ virus वाले file folders होते हैं, जिसके वज़ा से आपका system का space भर जाता है, ऐसे file folders के दिए आप delete करना चाहते हैं, तो आपको जाना होता है search box पर और यहाँ पे लिखना होता है, run run तेके दोस्तो और यहां पर रन ओप्शन पर मौसे क्लिक करना है उसके बाद यहां पर आपको टाइप करना होगा Temp T E M P ठीके दोस्तो उसे बतोके बटन पर मौसे क्लिक कर देना है यहां पर system के जितना भी बेकार पड़ा हुआ file folders को आप देख सकते हैं इन सभी file folders को हम delete करेंगे इसके लिए आपको पहले select कर लेना है उसके बाद keyboard से delete button दबा देना है यहां से सभी file delete हो गया है इसके बाद close कर देंगे उसके बाद फिर से एक बार search box पर जाएंगे और यहां पर फिर से run type करेंगे और यहां पर run option पर mouse से click करेंगे यहां पहले percentage type करेंगे temp type करेंगे फिर percentage ok बटन पर click करेंगे यहां पर virus वाले file folders आप देख रहे हैं इन सभी को भी delete कर देना है तो यहां सभी file folder delete हो गया है इसे हम close करेंगे उसके बाद सीधे हम जाएंगे recycle bin में क्योंकि दोस्तों जितने भी file folders मैंने अभी delete किया वो सभी recycle bin में जाके store हो गया है इन सभी file folders को delete करने के लिए आपको क्या करना है पहले set कर लेना है उसके बाद keyboard से delete बटन दबा देना है तो यहां सभी file folder delete हो गया है इस तरह से आप अपना computer में बेकार पड़ा हुआ file folder को delete करके computer में अधिक से अधिक space बना सकते हैं दोस्तो आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो like and subscribe जरू किसेगा और बेल लाक इनको दबाना नहीं बोलेगा ठीक है दोस्तो धन्यवाद